नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बैंगलोर में विपक्षी एकता की बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तो शिकार ही हो गए। उनके 11 महीने की मेहनत को बस चंद पलों में Hack कर लिया गया। अब ऐसे में कई सवाल सियासत के गलियारों में गूंजते फिर रहे हैं। क्या नीतीश कुमार के साथ जो हुआ वो महागठबंधन के भीतर नकारात्मक राजनीति का नतीजा तो नहीं? क्या नीतीश कुमार को जो उपेक्षा झेलनी पड़ी वो राष्ट्रीय पार्टी Congress ने पहले से सोच रखा था? एक बात तो तय मानी जा रही है कि भाजपा का जवाब Congress ही देगी, कोई क्षेत्रीय पार्टी नहीं। लेकिन नीतीश ने जो मेहनत इतने महीनों से की, जो मुहिम की शुरुआत उन्होंने की, जहां उन्होंने विपक्षी एकता की नींव डाली और 15 दलों का महाजुटान सबसे पहली बार patna में कराया, आखिरकार उनके साथ जो राजनीति चली जा रही है, जो रणनीति बनाई जा रही है, वो कहां तक जायज है और विपक्षी एकता को कहां तक ले जाएगी? और अब नीतीश के सामने विकल्प क्या है, वो क्या करेंगे? कई सवाल सियासत में जन्म ले रहे हैं, जहां विपक्षी एकता पर भी कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। अब आगे क्या होगा? सवाल तो ये है कि राजनीतिक गलियारों में उठने लगा है कि पीएम नरेंद्र मोदी के खिलाफ विपक्षी एकता की मुहिम की जिसने नींव डाली और patna की धरती पर 15 पार्टियों को एक सूत्र में पिरोया, उस नीतीश कुमार ने को बेंगलुरु में उपेक्षा का शिकार होना पड़ेगा। इतना तो मानना ही पड़ेगा कि बेंगलुरु में हुई महागठबंधन की बैठक में ये संदेश दे दिया गया है कि भाजपा को जवाब राष्ट्रीय पार्टी Congress ही दे सकती है, कोई क्षेत्रीय दल नहीं। patna की बैठक के बाद Congress ने एक तरह से महागठबंधन की राजनीति को Hack कर लिया और जो बैठक शिमला में होनी थी उसे बेंगलुरु शिफ्ट कर डाला। बताया जा रहा है कि Congress की तरफ से यह बयान भी आया कि bihar की बैठक एक फॉर्मल बैठक थी, बेंगलुरु की बैठक कागजी तौर पर दुरुस्त और एक दिशा को की ओर केंद्रित बैठक हुई। कांग्रेसी यहां भी नहीं रुके और ये भी कह डाला कि मुंबई में होने वाली बैठक काफी महत्वपूर्ण बैठक होगी, जो नीति, एजेंडे और मुद्दे भी तय करेगी। आश्चर्य तो तब हुआ जब महागठबंधन की बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में नीतीश कुमार को शामिल तक नहीं किया गया, जबकि नीतीश कुमार को संयोजक बनाने की बात थी। वो तब भी जब ममता बनर्जी और केजरीवाल जैसे नेताओं ने अपनी बात प्रेस कॉन्फ्रेंस में रखी। गौरतलब है कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने एक बयान के जरिए राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को महागठबंधन के नेताओं के द्वारा अपमानित करने का आरोप लगा डाला। Congress शासित प्रदेश में नीतीश कुमार अनस्टेबल हैं, ये कहा गया। अपने अपमान के लिए नीतीश कुमार खुद दोषी हैं। Congress के विरुद्ध राजनीति की, लालू के जंगल राज के विरुद्ध राजनीति की और आज राजनीति के अंतकाल में उन्हीं के गोद में जा बैठे। अब तो जलालत झेलनी ही थी। हालत इस कदर नकारात्मक हुई कि प्रेस संबोधन में उन्हें बोलने के लिए उपयुक्त भी नहीं समझा गया। बहरहाल वरिष्ठ राजनीतिक कहते हैं कि बेंगलुरु में Congress बिग बॉस की तरह दिखी। ऐसा हर बार लगा कि Congress अपनी सुपरमेसी साबित कर रही है। शायद ये राष्ट्रीय पार्टी होने का एहसास था और क्षेत्र पार्टी के दबाव से मुक्त होना चाहती थी। वो एक अभिनय अभियान से वो साथ तो है, पर नीति निर्धारण में सहयोग लेगी, पर हावी नहीं होने देगी। नीतीश कुमार की उस सोच को जरूर झटका लगा होगा, जहां उनके प्रयास को निमित्त शुरुआत भर मानती है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। मुंबई की बैठक में Congress कल्चर और भी ज्यादा हावी होगा। जिस विपक्षी एकता की मुहिम की शुरुआत bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने की, जहां उन्होंने कई दफे जाकर विपक्षी दलों के नेताओं से मुलाकात की, उन्हें गोलबंद करने की कवायद की, एक प्लेटफॉर्म पर लाने की सफल कोशिश की, जिसका नतीजा था कि गत 23 जून को bihar की धरती, bihar की राजधानी patna में 15 दलों का भारत के इतिहास में पहली बार महाजुटान हुआ, जहां विपक्षी एकता की नींव रखी गई मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में। लेकिन उनकी नींव को हिलाने की कोशिश Congress कर रही है, उन्हें दबाने की, उन पर हावी होने की कोशिश की जा रही है। और इसी का नतीजा है कि Congress शासित प्रदेश में सबसे पहले तो नीतीश कुमार के खिलाफ पोस्टर्स लगाए जाते हैं। दूसरी बात यह कि विपक्षी एकता की दूसरी मीटिंग के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में नीतीश कुमार को संबोधित करने का मौका भी नहीं दिया जाता। ये क्या बड़ा संकेत है जो महागठबंधन के भीतर खाने से देखने को मिल रहा है। क्या एक बार फिर नीतीश कुमार को सोचने की जरूरत पड़ेगी? क्या एक बार फिर उन्हें अपनी दिशा और दशा बदलने की जरूरत पड़ेगी? और अगर ऐसा ही चलता रहा तो क्या नीतीश कुमार महागठबंधन के साथ रहेंगे? क्या ये जो इंडिया का जन्म हुआ है उस इंडिया में नीतीश कुमार अपनी भागीदारी दे पाएंगे? आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।